देवास के अमलतास हस्पताल में गुरुवार को केबिनेट मंत्री मोहन यादव ने 40 बिस्तर वाली शिशु रोग आईसीउ का शुभारम किया ये आईसीउ कोरुना की तीसरी लहर में बच्चों के प्रभावित होने की आशंका के चलते महस 15 दिन में तयार किया गया है आईसीउ में आधुनिक मशीने लगाई गई है इसमें वेंटिलेटर, बाइप, सेंट्रल उक्सिजन सप्लाई और विस्तर पर ये एक्सरे जैसी सुविधाएं उपलप्त कराई गई है चेर्मिन मैंकराज भधोरिया ने बताया कि तीसरी लहर को देखते हुए ये आईसीउ बहुत ही कम समय में तयार किया गया है बाल रोग विशेश के निहा काकानी ने बताया कि आईसीउ में हर बेट पर एक नर्सिंग स्टाफ की ड्यूटी रहेगी ये नर्से बच्चों की देखबाल में दक्ष है आज उद्गाटन सब्रे हुआ और मैं ये बताना चाहता हूँ कि अमलतास होस्पिटल हमेशा ही सेवा में लगा है यहां के जो डॉक्टर से ये सेवा भाव से अपनी सेवाए गयत एक साल से उपर हो गया अपनी जान जोकिन में दाल कर करोना के युद्धा बोलकर पूरे चारो ही जिले के उसमें उज्जेन होगा देवास है आगार है शाजापूर है ये चारो ही जिले के जो यहां पर कोवीट के पेशन्स इनके सेवा में जुटे हैं और मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हमारे पास में जो रिकवरी जो लोगों का अच्छा होने का रेट भी बहुत जादा है और जादा से जादा लोग इस हस्पिदाल का प्रयोग करके उनको उसका फाइदा हुआ है और अच्छे होकर अच्छे सेहत मंद होकर यहां से गया है